Hello students, welcome to Geometry Defence Academy. तो बच्चों आ गया Sainik School का रिजल्ट, आपका Round 1 का आया रिजल्ट। ये जो E- Counseling हुई थी आपकी Round 1 की, उसका रिजल्ट आखिरकार आ गया। बहुत सारे बच्चों को भाई इंतज़ार था कि सर आ, क्या कट ऑफ रहेगी, क्या मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, बहुत सारे डाउट थे। लगभग इस बार मैं इस बात से बहुत खुश हूँ कि Sainik School सोसाइटी या एनटीए ने सारे डाउट क्लियर कर दिए, कट ऑफ भी डाल दी, अदर स्टेट की, इन स्टेट की, सारे कुछ Round 1 में कौन कौन सी रैंक तक सिलेक्शन हुए हैं। बड़ी अजीब सी एक बात हुई है कि किसी किसी राज्य में बहुत नीचे कट ऑफ चली गई, किसी में बहुत ऊपर, होम स्टेट की किसी में कम रही है, आ, होम स्टेट की किसी में बहुत ज़्यादा। तो ऐसे में चलो देखते हैं हम क्या फाइनल चीज़ रही है, कहाँ से रिजल्ट आपको कैसे कैसे चीज़ें चेक करनी है। देखिए ये आपके सामने जो ये है आपका भाई Sainik School एंड ये है आपका Sainik School सोसाइटी, ठीक है। Sainik School सोसाइटी पे जब यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो आपका ये taking you to all India Sainik School admission counselling यहाँ पे आ गए। तो यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है, result of Round 1 E counselling has been declare, kindly check seat allotted. तो बच्चों आपका जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड है ना, जब आप उसको लॉगिन करेंगे तो वहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स है वो भी सारी चीज़ें मिल जाएगी। जैसे मैं अभी एक बच्चे का डॉक्यूमेंट को करता हूँ मैं, तो उससे मैं आपको दिखाता हूँ। मैं देखिए ये सारी चीज़ें लिखी हैं भाई, ये देखो click here to list of document format सारे यहाँ पे है। Result of Round 1 E counselling click here for guidelines of document, यहाँ पे सारी चीज़ है। लेकिन सबसे पहले देखते हैं कि रिजल्ट में कैसे चेक करना है। जो आपका देखो जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड है ना, आपने आपको जैसे मैंने इस बच्चे का लॉगिन कर लिया, ठीक है, आप लॉगिन तक तो पहुँच ही जाएंगे। तो ये प्रोफाइल है, चॉइस ऑफ फीलिंग, तो इस बच्चे ने चॉइस करी थी और इसमें है कैंडिडेट रिजल्ट। जब ये अपने बच्चे अपने रिजल्ट देखता है ना, तो इसका साथ देखो इसने ये सारे स्कूल चूज करे थे, ठीक है, ये सारे स्कूल चूज करे हैं इस बच्चे ने। अब ये देखता है इसमें हाँ यहाँ से कैंडिडेट रिजल्ट में, तो जैसे ही कैंडिडेट रिजल्ट में बच्चों ये चेक करता है तो डियर कैंडिडेट, यहाँ क्या लिखा है, dear candidate no school has been allotted to you in this round as per you filled choice, ठीक है, तो योर फील्ड चॉइस, तो जो आपने चॉइस भरी है उसके अकॉर्डिंग आपको कोई स्कूल नहीं मिला है। क्या मार्क्स है ध्यान से देख लो जरा, दो सौ दो कितने हैं, दो सौ, ये स्कोर है दो सौ अड़तालीस, दो सौ अड़तालीस पे ये रैंक थी, ये उसको, इसको कोई भी स्कूल नहीं मिला पहले Round में। तो जो मैं उन बच्चों से, उन पेरेंट्स से कहना चाहता हूँ जो, जो वो है ना कि, अ, मेरा तो 100 नंबर पे हो जाएगा, तो ज़रा उनको तो बच्चों, उनको तो प्लीज़ उस मुगालते से बाहर आ जाना चाहिए, ठीक है भाई। देखो प्राइवेट में की बात नहीं कर रहा हूँ, प्राइवेट में तो पता नहीं कितने स्कूल मिल जाएंगे, इससे तो कोई लेना देना है नहीं। देखो यहाँ तो हम सरकारी की बात कर रहे हैं, 248 मार्क्स थे और 248 मार्क्स पे स्कूल नोट एलोकेटेड आया है, Round नो, जब स्कूल ही नहीं मिलेगा तो Round तो होगा ही नहीं। लेकिन इतना ज़रूर है कि इसको सेकंड Round में मिल जाएगा, क्योंकि कट ऑफ वेरियस इंस्टीट्यूशन की जो कट ऑफ आई है उसके अकॉर्डिंग इसको मिल जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करना है आपको, सभी बच्चों को अपना लॉगिन करके सबसे पहले तो इसको चेक करिए।
सबसे पहले तो भाई इसको चेक कर लीजिए, ठीक है, ये सभी बच्चों को कर लेना है। दूसरा, सभी स्टूडेंट्स को चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि सारी चीज़ें क्या स्टेट की कट ऑफ रही वो सारी चीज़ें भी मैं बताऊंगा, वो सारी चीज़ें भी मैं कराऊंगा कि कितनी कट ऑफ रही, क्या क्या रही, कौन से इंस्टीट्यूशन की, और फिर सो दैट सेकंड Round होगा तो उसमें किसके हैं चांसेस, वो सारी चीज़ें उसमें पता चल जाएगी भाई कितने नंबर से आप रह गए। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा नंबर से अभी भी आप रह रहे हैं, अभी भी बच्चों मान के चलिए आप बहुत ज़्यादा नंबर से रह रहे हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि भाई भाई उसमें समय में मत जाइए, इसको समय को बर्बाद मत करिए, अभी आप अपने उसकी तैयारी में जुट जाइए, क्योंकि वो ज़रूरी है। पता चला आप अपना समय लगाते रहे सारा तो उसमें रह जाएगा। देखो ये है counselling शेड्यूल, इसको देखते हैं शेड्यूल कब से है, तो देखो ये हाँ ठीक है, seat Result आ गया। अब क्या है, लास्ट डेट फॉर एक्सेप्टेड, अब आपको एक्सेप्ट करना है, ये भी ध्यान रखना ज़रा। ये क्या है लास्ट डेट आपका 21/3 तक आपको स्कूल को एक्सेप्ट, 21 मार्च तक स्कूल को एक्सेप्ट कर लेना है। और वेरिफिकेशन फिजिकल शेड्यूल कब से है भाई, 20 मार्च से 4 अप्रैल तक। तो फिर उसके बाद एक दूसरा Round आएगा, 4 अप्रैल के बाद दूसरा Round आएगा। क्लियर, स्कूल इन्फॉर्मेशन है ये, नोटिस सारा दे ही रखा है इन्होंने, हेल्प डेस्क पूरा ही इनका है। अब इसमें कोई डाउट नहीं छोड़ रहे हैं इस बार, मैं बहुत अच्छे से इन्होंने दिया भाई, इस बार काफ़ी सुधार आया इनके उसमें, नहीं तो ये हर बार की हर बार तो ये ऐसे ही कर देते थे। तो ये पूरा प्रोसेस है। जो नेक्स्ट Round का शेड्यूल होगा वो कब से आएगा, 4 अप्रैल के बाद में, क्योंकि अभी तो बहुत सारे बच्चे मेडिकल में अनफिट होंगे। अभी क्या लग रहा है आपको, बहुत सारे बच्चे मेडिकल में अनफिट होंगे, तो वहाँ से भी निकल बनेगी एक मेरिट। और इसके अलावा में जैसे मान के चलिए पहला Round हो गया, बहुत सारे ज्वाइन नहीं करेंगे या rimc में जाएंगे, rms का लिए वेट कर रहे हैं बहुत सारे बच्चे, क्योंकि rms का Result भी आने वाला है, वहाँ जाएंगे। तो बनेगी एक लिस्ट, दूसरा Round बनेगा, तो दूसरे Round में फिर से एक लगेगी, फिर से उसका E- Counseling का मोड ओपन होगा, फिर से उसमें उसकी कट ऑफ लगेगी, तो सारी चीज़ें फिर से होंगी, ठीक है। तो और कट ऑफ अभी नीचे जाएगी, लेकिन कुछ स्कूल्स की कट ऑफ काफ़ी ऊपर गई है, उस पर भी मैं चर्चा करूँगा, उस पर मैं अलग से वीडियो लेके आऊँगा कि कितनी कट ऑफ गई, कितनी ज़्यादा कैसे कट ऑफ गई, इतनी ज़्यादा क्यों रही है कट ऑफ, क्या सभी बच्चों ने ऊपर के ही कुछ स्कूल चूज कर लिए या, या कुछ स्कूल की 100 नंबर के आसपास भी कट ऑफ चली गई। मैं देख रहा हूँ कुछ स्कूल ऐसे भी जिनके 100 नंबर के आसपास कट ऑफ रही है, जैसे पुंगलवा नागालैंड का स्कूल है तो 100 नंबर पे कट ऑफ चली गई। तो ये सारी चीज़ें तो नोट करने वाली हैं, इनको देखेंगे ज़रा। आ, ये आपका लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स को ज़रा ध्यान से देखो, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स है ये देखो, आ, क्या क्या लेके जाना है भाई आपको, ज़रा डिटेल्स देखो। Duly sign checklist with undertaking original ये लेके जाना है। प्रोविजनल एडमिशन लेटर ये आपको इशूड बाय पोर्टल पे आएगा। एडमिट कार्ड ये लेके जाना है, स्कोर कार्ड लेके जाना है, गवर्नमेंट आईडी प्रूफ लेके जाना है, प्रेफरेबली आधार कार्ड को कहते हैं सब। Medical fitness report Sainik school society यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। Date of birth, copy of birth certificate ये लेके जाना है। स्टडी सर्टिफिकेट जो आपका टीसी हो वो लेके जाना है।
ठीक है, ये सारी चीज़ें लेके जानी है। देखो भाई एडॉप्शन डीड, ये चाइल्ड ओरिजिनल ये लेके जानी है, प्रोग्राम ये फोटोग्राफ लेके जाना है आपको, पासपोर्ट साइज, इनकम सर्टिफिकेट लेके जाना है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने डॉक्यूमेंट्स को बना लीजिए। और एनी अदर डॉक्यूमेंट्स, अगर कोई डॉक्यूमेंट रह जाएगा तो घबराने की जरूरत नहीं है बच्चों, उसके लिए फिर आपको वहाँ पे अंडरटेकिंग दे देनी होती है, एप्लीकेशन देनी होती है, फिर वो एप्लीकेशन देने के बाद चल जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो इसमें कोई आफत नहीं आ जाएगी, कोई कोई डॉक्यूमेंट नहीं बना तो सर मैं जाऊं कि ना जाऊं, जाइए, कोई टेंशन नहीं है। वहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको देनी होगी, अंडरटेकिंग देनी होगी कि सर मैं इस डॉक्यूमेंट को फला फला दिन प्रोवाइड कर दूंगा, तो हो जाएगा काम। ऐसा कोई घबराने वाली बात थोड़ा ना होती है। बहुत सारे बच्चे घबरा जाते हैं कि सर मेरा ये डॉक्यूमेंट नहीं बना, अब मैं क्या करूँ। कुछ कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप लेके पहुँचिए, जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स है जिसकी कमी रह जाएगी वो सबमिट हो जाएगा, वो आपको रिजेक्ट नहीं करेंगे, आपको मौका ज़रूर मिलेगा एक और। कोशिश करिए पहले तो सारे डॉक्यूमेंट आपके बन जाए, अगर फिर नहीं बनते तो फिर हम उसको ऐसा कर लेंगे। ठीक है, तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट हो गई। अभी मैं एक वीडियो में कट ऑफ का एनालिसिस करूंगा कि सारे स्कूल्स की कट ऑफ क्या है, क्या रही, इतनी कम ज़्यादा कट ऑफ क्यों रही, और उसको फिर हमें सेकेंड Round में क्या कब आएगी कट ऑफ, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। Thank you students.